हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। हम लोग अभी तक लेसन वन और लेसन टू का अच्छे से अध्ययन किया। आज हम उन लेसन के एक्सरसाइज को बुक में फिलअप कराएँगे। इसको आप ध्यान से देखिए और अपनी बुक में राइट कीजिए। राइट करते हुए लर्न कीजिए। इसको तो हम आपको क्वेश्चन को वीडियो में अच्छी तरह से समझा दिए थे, इसे आप देखकर बिल्कुल राइट करोगे। इस इस वीडियो को पूरा हम डिटेल से आगे वाले वीडियो में समझा दिए हैं। बस आप इस बुक में लिखे एक्सरसाइज को अपने बुक में देखकर राइट कर लीजिए और साथ में लर्न कीजिए। कल हम संयुक्त व्यंजन पढ़े थे। संयुक्त वर्ण क्या है? जब बिना स्वर के दो व्यंजन मिलकर एक बनते हैं तब वे संयुक्त वर्ण कहलाते हैं। आपका क्वेश्चन भी आ गया है। आप लेसन टू की एक्सरसाइज को आज फिलअप करेंगे। थोड़ा आप इसे समझ लीजिए। फर्स्ट एक्सरसाइज है अभ्यास शुद्धम उत्तरम इति चिन्हे चिन्हेन चिन्ही कुरु। शुद्ध उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। क क के नीचे हलंत प्लस स प्लस अ। देख रहे हैं ना, स के नीचे भी हलंत है और स में कौन सा स्वर लगा है? अ। तो कह रहे हैं कि आधा क खटकोड़ वाले स से मिलकर कौन सा शब्द बनता है। आपको हम पहले चैप्टर पढ़ाते समय अच्छे से बताए थे कि छ से छतरी बनता है। आधा क और खटकोड़ वाले स को मिलाकर क्या बनता है? छ। तो एक्सरसाइज में भी वही क्वेश्चन पूछे हैं। फिर पूछा स्रा, स बड़ा सा दे दिए हैं। एग्जाम में भी ऐसे एक्सरसाइज पूछे जाते हैं, तो आप राइट करते ही समय इन सब चीज़ों को ध्यान देते हुए चलिए। बड़ा सा, स के नीचे हलंत, फिर प्लस, फिर र, र के नीचे हलंत, र में कौन सा स्वर लगा है? आ। हम बताए थे पैर के पास यदि जो र लग बना होता है तो वहाँ पर र पूरा है, तो यहाँ बड़ा सा क्या है? आधा है, र पूरा है। स्रा, आ की मात्रा लिखे हैं, आ स्वर लिखे हैं, तो यहाँ पर स्रा ना होकर क्या हो जाएगा? स्रा होगा। यदि यहाँ पर आ से अनार होता तो यहाँ पर स्रा वाला सही होता, लेकिन यहाँ पर आ, आ से आम दे दिए हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन में कौन सा सही होगा? स्रा। फिर त्र पूछ रहे, आधा त प्लस र। ये सब बिल्कुल आपको रटा होना चाहिए कि त्र किन वर्डों से मिलकर बनता है। आधा त त के नीचे हलंत है तो इसका मतलब आधा त है। फिर प्लस र के नीचे हलंत और उसका स्वर बगल में राइट है। र का स्वर कहाँ राइट है? बगल में। कौन सा स्वर है? अ। आधा त प्लस र में अ मिल गया तो पूरा र हो गया, त्र। यहाँ पर त्रा सही होगा, त्र के नीचे हलंत सही होगा या त्र? तो राइट आंसर तो त्र है, क्योंकि यहाँ पर अ लिखा है तो त्र है। और लास्ट में त्र के नीचे हलंत दिया है तो इसका मतलब त पूरा आधा त है, आधा र है, कोई भी स्वर नहीं लगा है। लेकिन सही ऑप्शन मेरा फर्स्ट वाला है, त्र। आधा त और र पूरा है। फिर है फोर्थ में आधा the plus आधा द, आधा द क्यों बोल रहे हैं? नीचे हलंत लगा है तो आधा द होगा ना। फिर व, व के नीचे हलंत आधा व, फिर प्लस आ, आ की मात्रा दिया है तो यहाँ पर क्या होगा? द्वा होगा कि द्वे होगा कि द्वा होगा? लास्ट में हम देख रहे हैं आ स्वर दिख रहा है तो हम द्वा पर सही का टिक करेंगे। द्वा पर हम किसका टिक करेंगे? सही का। द्वा होता तो इसमें अ स्वर लगा होता, अ से अनार वाला, लेकिन यहाँ पर आ से आम आया है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे? द्वा करेंगे। आगे देखते हैं आधा ज, ज के नीचे हलंत है तो क्या है? आधा ज प्लस इया, इया भी क्या है? आधा है। और आगे कौन सा स्वर दिए हैं? आ। आधा ज और इया मिलकर क्या बनता है? ज्ञा बनता है। यहाँ पर आ आ गया, यहाँ पर ज्ञा हो गया। यदि अ होता तो ज्ञा बनता, लेकिन यहाँ पर आ दिया है तो क्या हो गया? ज्ञा। तीन ऑप्शन में से क्या मेरा सही होगा? ज्ञा। फिर सिक्स है, आधा द, आधा द हलंत आ रहा है, प्लस या, फिर नीचे हलंत, फिर प्लस आ, क्या हो गया? द्या हो गया। फिर देखते हैं संयुक्त वर्ण क्या होते हैं। उदाहरण दीजिए, जब बिना स्वर के दो व्यंजन मिलकर एक बनते हैं तब वे संयुक्त वर्ण कहलाते हैं। इसी प्रकार वर्ण विच्छेद हम किए हैं, पूरा हम एग्जाम्पल वीडियो में समझा दिए हैं। आप इसको देखकर एक्सरसाइज को पूरा फिलअप करेंगे। बुक पढ़ाते समय हर चीज़ आपको क्लियर कर दिया गया है। आप वीडियो को देखेंगे और अच्छी राइटिंग में पेंसिल के द्वारा बुक फिलअप करेंगे। Thank you.